राजेंद्र सिंह बेदी की कहानी, Jogya। नहा धोकर नीचे के तीन साढ़े तीन कपड़े पहने, Jogya रोज की तरह उस दिन भी अलमारी के पास आ खड़ी हुई और मैं अपने हाथ से थोड़ा पीछे हटकर देखने लगा। ऐसे में दरवाजे को हाथ जो लगा तो चूं की एक बेसुरी आवाज पैदा हुई। बड़े भैया जो कहीं पास ही बैठे शेफ बना रहे थे, मुड़कर बोले, क्या है जुगल? कुछ नहीं मोटे भैया, मैंने उन्हें टालते हुए कहा, गर्मी बहुत है। और मैं फिर सामने देखने लगा। साड़ी के सिलसिले में Jogya आज कौन सा रंग चुनती है? मैं जे जे स्कूल ऑफ आर्ट्स में पढ़ता था, रंग मेरे हवास पर छाए रहते थे। रंग मुझे मर्द औरतों से ज्यादा नातिक मालूम होते थे और आज भी होते हैं। फर्क सिर्फ इतना है कि लोग अक्सर बेमानी बातें करते हैं, लेकिन रंग कभी मानी से खाली बात नहीं करते। हमारा मकान कालबा देवी की वादी शीट अग्यारी लेन में था। पारसियों की अग्यारी तो कहीं दूर गली के मोड़ पर थी। यहाँ पर सिर्फ मकान थे, आमने सामने, जो एक दूसरे से बगलगीर हो रहे थे। इन मकानों की हम आगोशियां कहीं तो माँ बच्चे के प्यार की तरह धीमी धीमी, मुलायम मुलायम और साफ सुथरी थी, और कहीं मर्द औरत की मोहब्बत की तरह मजनूनाना, सीना बसीना, लब बलब, गलीज और मुकद्दस। सामने बापू घर की किस्म के कमरों में जो कुछ होता था वो हमारे यहाँ ज्ञान भवन से साफ दिखाई देता। अभी बिजोर की मां तरकारी छील रही है और चाकू से अपना ही हाथ काट लिया है। डंकर भाई ने अहमदाबाद से घी और तेल के दो पीपे मंगवाए हैं और पंजाबन सबकी नजरें बचाकर अंडों के छिलके कूड़े के ढेर में फेंक कर भाग रही है। जैसे हमारे ज्ञान भवन से इन लोगों का खाया पिया सब नजर आता था, ऐसे ही उन्हें भी हमारा सब कुछ नजर आता होगा। Jogya के घर का नाम तो रणछोड़ निवास था, लेकिन मैं उसे बापू घर कहता था, इसलिए कि उसमें आमतौर पर विधवाएं और छोड़ी हुई औरतें रहती थीं। उनमें एक Jogya की मां थी जो दिन भर किसी दर्जी घर में सिलाई की मशीन चलाती और उससे इतना पैसा पैदा कर लेती जिससे अपना और अपनी बेटी का पेट पाल सके और साथ ही Jogya की तालीम भी मुकम्मल करे। Jogya सत्रह अट्ठारह बरस की एक खूबसूरत लड़की थी। कद कोई ऐसा छोटा न था, लेकिन बदन के भरे पूरे और गठे होने की वजह से उस पर छोटा होने का गुमान गुजरता था। किसी को यकीन भी ना आ सकता था कि Jogya दाल, रंगना और हफ्ते में एक आध बार की श्रीखंड से इतनी तंदुरुस्त हो सकती थी। बहरहाल इन लड़कियों का कुछ मत कहिए, जो भी खाती हैं सब अल्लम गल्लम इनके बदन को लगता है और बाज वक्त तो गलत हिस्सों को लगता है, जिन्हें मैं तो सही हिस्से कहता हूं, क्योंकि औरत के जिस्म में पतले पतले पीले पीले खुतूत की बनिस्बत मुझे गहरे गहरे और भरपूर खत अच्छे लगते हैं। Jogya का चेहरा सोमनाथ मंदिर के पेशरुख की तरह चौड़ा था, जिसमें कंदील जैसी आंखें, रात के अंधेरे में भटके हुए मुसाफिरों को रोशनी दिखाती थी। मूर्ति में नाक और होंठ जमर्रुद और याकूत की तरह टके हुए थे। सर के बाल कमर से नीचे तक की पैमाइश करते थे, जिन्हें वो कभी ढीला ढाला और भीगा भीगा रखती और कभी इस कदर खुश्क बना देती कि उनकी कुछ लटें बाकी बालों से खामखा अलग होकर चेहरे और गर्दन पर मचलती रहती। उसका चेहरा क्या था? पूरा तारा मंडल था, जिसमें चाँद ख्यालों और जज्बों के साथ घटता और बढ़ता रहता था। Jogya यूँ बड़ी भोली थी, लेकिन अपने आप को सजाने बनाने के सिलसिले में बहुत चालाक थी। कब और किस वक्त क्या करना है वो खूब जानती थी, और उसके इस जानने में उसकी तालीम का बड़ा हाथ था, जिसने उसके हुस्न को दोबाला कर दिया था। गड़बड़ थी तो सिर्फ रंग की, क्योंकि Jogya का रंग जरूरत से ज्यादा गोरा था, जिसे देखते ही जुकाम का सा एहसास होने लगता। अगर बाकी की चीजें इतनी मुतनासिब ना होती तो बस छुट्टी हो गई थी। मैं नहीं जानता मोहब्बत किस चिड़िया का नाम है, लेकिन यह हकीकत है कि Jogya को देखते ही मेरे अंदर दीवारें सी गिरने लगती थीं, और जहाँ तक मुझे याद है Jogya भी मुझे देखकर गैर मुताल्लिक बातें करने लगती। Jogya मेरी भतीजी हेमा की सहेली थी। अजीब सहेलपना था। हेमा सिर्फ सात साल की थी और Jogya अट्ठारह बरस की। उनकी दोस्ती की कोई वजह थी जिसे सिर्फ Jogya जानती थी और या फिर मैं जानता था। मोटे भैया और भाभी सिर्फ यही समझते थे कि वो हेमा से प्यार करती है, इसलिए उसे पढ़ाने आती है। यूँ हमारे घर आकर Jogya सबको सबक दे जाती थी। मैं जो एक आर्टिस्ट बनने जा रहा था, ऐसी रखरखाव की बातों का कायल न था, लेकिन मेरी मजबूरियाँ थीं। मैंने कमाना शुरू नहीं किया था और मेरे हर किस्म के खर्च का मदार मोटे भैया पर था। अलबत्ता बीच बीच में मुझे इस बात का भी ख्याल आता था कि इस दांव घात में एक मजा भी है। मगरिब में लड़के लड़कियाँ जो इतनी आसानी से एक दूसरे का हाथ अपने हाथ में ले लेते हैं, बिना किसी इल्तिहाब के एक दूसरे की आगोश में चले आते हैं, खाक लुत्फ उठाते हैं। इत्तेफाकन महबूबा के बदन से छू जाने पर उनके अंदर तो कोई बिजली न दौड़ती होगी। शायद उनको कोई ऐसा लुत्फ मिलता हो जो हमारे लुत्फ से अरफा हो, लेकिन हमारे यहाँ सिर्फ लम्स और इधर उधर की बातों ही में ऐसे तलज्जुज़ का एहसास होता है कि उनके विसाल में भी क्या होगा। यूँ ही दो चार बार मेरा हाथ Jogya के पिंडे को लग गया होगा। एक बार, सिर्फ एक बार मैंने अपने इरादे से उसका मुँह चूमा था। हम घर से थोड़े थोड़े वक्फे और फासले के साथ निकलते थे और फिर पारसियों की अग्यारी के पास मिल जाते। हमारे इस राज को सिर्फ वो पारसी पुजारी ही जानता था जो फरिश्तों के लिबास में अग्यारी के बाहर बैठा होता और मुँह में जंद अविस्ता पढ़ता रहता। वो सिर्फ हमारे सरोश को समझता था, इसलिए उसके पास से गुजरते हुए हम उसे जरूर साहब जी कहते और फिर उस रास्ते पर चल पड़ते जो दुनिया के लाहवो लाभ मेट्रो सिनेमा की तरफ जाता था।
जहां पहुंचकर Jogya अपने कॉलेज की तरफ चल देती और मैं अपने स्कूल की तरफ। रास्ते भर हम गैर मंतकी बातें करते और उनसे पूरा हज उठाते। अगर प्यार की बातें होती भी तो किसी दूसरे के प्यार की, जिनमें वो मर्द को हमेशा बदमाश कहती और फिर इस बात पर कुढ़ती भी कि उसके बगैर गुजारा भी नहीं। एक दिन जहांगीर आर्ट गैलरी में किसी आर्टिस्ट की मुनफरिद नुमाइश थी और पूरे शहर बंबई में से कोई भी उस बदनसीब की तस्वीरों को देखने और खरीदने न आया था। सिर्फ मैं और Jogya पहुंचे थे, और वो भी तस्वीरें देखने की बजाय एक दूसरे को देखने, महसूस करने के लिए। पूरे हॉल में हमारे सिवा कोई ना था और तीन तरफ से रंग हमें घूर रहे थे। जुहू में एक सुबह के नाम की एक बड़ी सी तस्वीर थी जिसमें ऊपर के हिस्से पर बुरश से गहरे सुर्ख रंग को मोटे मोटे और भद्दे तरीके से थोपा और पुचारा गया था। उसने हमारी रूहों तक में इल्तिहाब पैदा कर दिया। तस्वीर के नीचे एक स्टूल सा पड़ा था जिस पर Jogya किसी अंदरूनी तकान के एहसास से बैठ गई। उसकी सांस कदरे तेज थी और मैं जानता था मोहब्बत में एक कदम भी बाज औकात सैकड़ों फरसंग होता है और आदमी चलने से पहले थक जाता है। आर्टिस्ट रुहासा होकर बाहर चला गया। देखने कोई आता मरता है या नहीं, अपनी नफरत में वो हमारी मोहब्बत को न देख सका था। जब ही हम दोनों के अकेले पन्ने सारे हॉल को भर दिया। उस दिन मैंने Jogya से सब कह देना चाहा। हम दोनों ही प्यार की हेरा फेरियों से तंग आ चुके थे। चुनांचे मैंने एक कदम आगे बढ़ाया, ठिठका और फिर स्टूल के पास Jogya के पीछे खड़ा हो गया। मैं कह भी सका तो बस इतना, Jogya मैं तुम्हें एक लतीफा सुनाऊं? सामने आके सुनाओ, Jogya बोली। मैंने कहा, लतीफा ही ऐसा है जोगी। मेरी तरफ देखे बगैर ही उसे मेरे हैस बहस का अंदाज हो रहा था और मुझे पीछे उसके कानों की लबों से उसकी मुस्कुराहट दिखाई दे रही थी। आखिर मैंने लतीफा शुरू किया। एक बहुत ही डरपोक किस्म का प्रेमी था। हम्म, Jogya के संभलने ही से उसकी दिलचस्पी का अंदाजा हो रहा था। फिर मैंने कहा, वो किसी तरह भी अपनी प्रेमिका को अपना प्यार न जता सकता था। इस पर Jogya ने तीन चौथाई में मेरी तरफ देखा। तुम लतीफा सुना रहे हो? हाँ, मैंने कुछ खफीफ होते हुए कहा। और Jogya फिर सीधी होकर बैठ गई, मुंतजिर। एक ऐसा इंतजार जो बहुत ही लंबा हो गया था, जिसमें लम्हात के शरारे किसी बारूद से फूट फूट कर निकल रहे थे, खला में फट रहे थे और आखिर मादूमियत का हिस्सा होते जा रहे थे। जब ही जुहू में एक सुबह में लाल रंग के बीच से सूरज की किरण नीचे समुंदर की सियाहियों में डोलती हुई कश्ती पर पड़ी और मैंने कहा, वो लड़की अपने प्रेमी से तंग आ गई। आखिर उसने सोचा, इस बेचारे में तो हिम्मत ही नहीं, क्यों ना मैं इसे कोई ऐसा मौका दूं, शायद। चुनाचे उसने अपने जन्मदिन पर लड़के को बुला लिया। लड़का आया भी, गुलदस्ता भी लाया, जिसे हाथ में लेते हुए उसकी प्रेमिका ने कहा, है कितना प्यारा है ये, ऊदे में गुलाबी, गुलाबी में सब्ज रंग के फूल। फिर Jogya की बेसब्री पीछे से भी दिखाई दे रही थी।
इनके बदले तो कोई मेरा मुंह भी चूम ले। फिर लड़की ने अपना मुंह थोड़ा आगे कर दिया, मगर वो लड़का बाहर जा रहा था दरवाजे की तरफ। हे भगवान! और Jogya ने हाथ अपने माथे पर मार लिया। मैंने अपना बयान जारी रखते हुए कहा। लड़की बोली, कहाँ जा रहे हो लाली? लाली ने दरवाजे के पास मुड़ते हुए कहा, और फूल लेने। इससे पहले कि Jogya हंसती और उसका इंतजार अबदियत पर छा जाता, मैंने पीछे से उसके दोनों बाजू जकड़ कर उसका मुंह चूम लिया था। अब Jogya बनावटी गुस्से से मुझे हल्के हल्के थप्पड़ लगा रही थी और अपने होंठ पोंछ रही थी। वो हंस न सकी क्योंकि वो नाराज थी और खुश भी। मोहब्बत के इस बेबर्गो गियाह सफर में एकाएकी जमीन का कोई ऐसा टुकड़ा चला आया था जिसे बारिश के छींटों ने हरा भरा कर दिया था। उस दिन अगर हम जोशीले गहरे सुर्ख रंग की तस्वीर के नीचे खड़े न होते तो मैं Jogya का मुंह न चूम सकता था। इसके बाद आर्ट का दिलदादा कोई आदमी आया और उसने बाजू वाली तस्वीर खरीद ली जिसका नाम था कोई किसी का नहीं, और जिसमें एक औरत सर हाथों में दिए रो रही थी। सब रंगों में उदासी थी और वो ऐसे वक्त में उदासी के रंग खरीद रहा था जबकि सब खेलते हुए रंग हमारे थे। जेब में एक पाई न होने के बावजूद सब तस्वीरें हमारी थीं, नुमाइश हमारी थी। Jogya एक अजीम तशफ़ी के एहसास से मामूर बाहर दरवाजे के पास पहुंच चुकी थी, जहां से उसने एक बार मुड़कर मेरी तरफ देखा, मुक्का दिखाया, मुस्कुराई और फिर भाग गई। कुछ देर यूं ही इधर उधर रंग उछालने के बाद मैं भी बाहर चला आया। दुनिया की सब चीजें उस रोज उजली उजली दिखाई दे रही थी। लोगों ने ऐसे ही रंगों के नाम ऊदा, सफेद, काला और नीला वगैरह रखे हुए हैं। किसी को ख्याल भी नहीं आया। एक रंग ऐसा भी है जो उनकी जमा तफरीक में नहीं आता और जिसे उजला कहते हैं और जिसमें धनक के सातों रंग छुपे होते हैं। मेरा गला तशक्कुर के एहसास से रुंधा हुआ था। मैं किसका शुक्रिया अदा कर रहा था? इस एक लम्ह से Jogya हमेशा के लिए मेरी हो गई थी। मैं जैसे उसकी तरफ से बेफिक्र हो गया था। अब वो किसी के साथ ब्याह भी कर लेती, किसी के साथ सो भी जाती, जब भी वो मेरी थी। ऐसा छिन जिसमें सच्चाई हो, वलवला हो, बदनसीब शौहर को कहाँ मिलता है। तो गोया मैं उस दिन देख रहा था कि कौन से रंग की साड़ी Jogya अपनी अलमारी से निकालती है। अगर वो मुझे मेरे हॉल के दरवाजे के पीछे देख लेती तो जरूर इशारे से पूछती, आज कौन सी साड़ी पहनूं, और इसमें सारा मजा किरकिरा हो जाता। मैं तो जानना चाहता था, सुबह सवेरे नहा धोकर जब कोई सुंदरी अपनी साड़ियों के ढेर के सामने खड़ी होती है तो उसमें से कौन सी चीज है जो इस बात का फैसला करती है, आज गुलाबी रंग की साड़ी पहननी चाहिए। इन औरतों के सोचने का तरीका बड़ा पुरअसरार है और पुरपेच। इतना भेद, इतना रहस्य कि मर्द उसकी था को भी नहीं पहुंच सकता। सुना है चांद न सिर्फ औरत के खून बल्कि उसके सोच विचार पर भी असरअंदाज होता है। लेकिन चांद का अपना तो कोई रंग ही नहीं, रोशनी ही नहीं, वो तो सब सूरज से मुस्तियार लेता है। जभी जभी साड़ी पहनने से पहले औरत हमेशा अपने किसी सूरज से पूछ लेती है, आज कौन सी साड़ी पहनूं।
नहीं नहीं, उसका अपना रंग है, अपना फैसला। हर किसी को कोई मर्द थोड़ा ही बताने जाता है। फिर रात रजनी का भी तो एक रंग होता है, उसका अपना रंग, जिसे देखकर गाते हैं। मोहे श्याम रंग दई दे, मोरा गोरा रंग लई ले। उस दिन बहुत गर्मी थी। नीचे वादी शीट अग्यारी लेन में आते जाते लोग रेत के रंग की सड़क पर से गुजरते थे तो मालूम होता था मौसम की भटियारन कहीं दाने भून रही है। जब भी कोई पंजाबी या मारवाड़ी बड़ा सा पगड़ बांधे आता तो ऊपर से बिल्कुल मकई का दाना मालूम होता, जो भट्टी की आंच में फूल कर सफेद हो जाता है। यहाँ ज्ञान भवन से मुझे सिर्फ रंग के छींटे दिखाई दिए। वो सब साड़ियां थीं जिनमें से एक Jogya अपने लिए, मेरे लिए, सारी दुनिया के लिए चुन रही थी। यूं ही उसने एक बार मेरे घर की तरफ देखा, शायद उसकी निगाहें मुझे ढूंढ रही थी, लेकिन मैंने तो किसी ओट की सुलेमानी टोपी पहन रखी थी, जिससे मैं तो सारी दुनिया को देख सकता था, लेकिन दुनिया मुझे ना देख सकती थी। उस दिन मेरी हैरानी की कोई हद न रही जब मैंने देखा Jogya ने हल्के नीले रंग को चुना है। ऐसी गर्मी में यही ठंडा रंग अच्छा मालूम होता था। अगर मैं होता तो Jogya को यही रंग पहनने का मशवरा देता। जब ही मैंने सोचा, मैंने बहुत छुपने की कोशिश की, लेकिन Jogya ने जाने अपने मन में मुझे बुलाकर मुझसे पूछ ही लिया है। फिर वही शुरू की जुदाई और आखिर का मेल। मालूम होता था अग्यारी तक ये दुनिया और उसके कानून है, उसके बाद कोई कानून हम पर लागू नहीं होता। मैंने बढ़कर Jogya के पास पहुंचते हुए कहा, आज तुमने बड़ा प्यारा रंग चुना है जोगी। मैं जानती थी तुम इसे पसंद करोगे। तुम कैसे जानती थी? ऐसे ही, कभी कभी तुम्हारा मन मेरे मन में आ जाता है। हम्म, मैंने सोचते हुए कहा, आज तुम्हें छूने, हाथ लगाने को भी जी नहीं चाहता। क्या चाहता है? उस वक्त एक विक्टोरिया हम दोनों के बीच आ गई, जिसे निकलने में सदियां लगीं। मेरी निगाहें फिर झीलों में तैरने, छींटे उड़ाने लगीं। जब तक हम प्रिंसेस स्ट्रीट का चौराहा पार करके मेट्रो के पास आ चुके थे, जहां से हमारे रास्ते जुदा होते थे। मैंने कहा, आज जी चाहता है सर तुम्हारे पैरों पर रख दूं और रोऊं। रोऊं क्यों? शास्त्र कहते हैं आत्मा के पाप रोने ही से धुल सकते हैं। कौन सा पाप किया है तुम्हारी आत्मा ने? ऐसा पाप जो मेरा शरीर न कर सका। ऐसी बातों को औरतें बिल्कुल नहीं समझती और या फिर जरूरत से ज्यादा समझ जाती हैं। Jogya न समझ सकी। अपना कोई बेचारा उसके मन में चला आया था। जानते हो मेरा जी क्या चाहता है? क्या क्या? मैंने बेसब्री से पूछा। चाहता है, उसने अपनी हल्की नीले रंग की साड़ी की तरफ इशारा करते हुए कहा, तुम्हें इसमें छुपाकर उन अंबरों पर उड़ जाऊं जहां से आप ही वापस आऊं, न तुम्हें आने दूं। और ये कहते हुए Jogya ने एक बार ऊपर हल्के नीले रंग के आसमान की तरफ देखा, जहां से वो कभी आई थी। मैं कुछ देर के लिए वहीं थम गया और उन खुशनसीबों के बारे में सोचने लगा जिन्हें Jogya ऐसी सुंदरियां अपने दामन में छुपाकर अंबरों पर ले गईं, जहां से वो खुद आई और न उन्हें आने दिया। खुदा भी उनके पास से गुजरा तो एक सर्द आह भरकर चला गया।
मुड़ के देखा तो Jogya जा चुकी थी। अंबर तो कहाँ, Jogya मुझे तपती हुई जमीन और टूटी फूटी सड़क के एक तरफ अकेला बेयारो मददगार छोड़ गई थी, जिसका एहसास मुझे खासी देर के बाद हुआ। हिद्दत से फटती हुई सड़क की दराड़ों में घोड़ा गाड़ियों के बड़े बड़े पहिए फंस रहे थे और उनके ड्राइवर पेशानियों पर से पसीना पोंछते इधर उधर तबर्रे सुनाते हुए आ जा रहे थे। जब ही मैंने देखा खुनुक आप की सी कोई मौत चली आ रही है। वो कोई और जवान लड़की थी, लांबी ऊंची, बॉब किए हुए बाल, वो हल्के नीले रंग की शलवार पहने हुए थी। चंद कदम और आगे गया तो एक नहीं, दो तीन चार औरतें हल्के नीले रंग के कपड़े पहने हुए शॉपिंग करती फिर रही थीं। यह तजर्बा मुझे पहली बार नहीं हुआ था। इससे पहले भी एक बार क्राफोर्ड मार्केट के इलाके में आने जाने वाली सब औरतों ने धानी लिबास पहन रखा था। फर्क था तो सिर्फ इतना कि किसी की ओढ़नी धानी थी और किसी की साड़ी, स्कर्ट भी धानी थे। और मैं सोचता रह गया था, सवेरे जब ये औरतें नहा धोकर बालों को छांटती बनाती हुई कपड़ों की अलमारी के पास पहुंचती हैं तो इनमें कौन सी बात, कौन सा ऐसा जज्बा है जो इन्हें बता देता है आज मूलसरी पहनना चाहिए। ये तो समझ में आता है कि एक दिन कोई नारंगी रंग इस्तेमाल करती है तो फिर उससे उसकी तबीयत ऊब जाती है और फिर दूसरे दिन उसका हाथ अपने किसी दूसरे रंग की तरफ उठ जाता है, मसलन सरसों का सा पीला रंग, चंपई रंग, गुल अनारी, कासनी, फिरोजी। लेकिन वो कौन सा बेतार बरकी का अमल है जिससे वो सब की सब एक दूसरी को बता देती हैं और फिर एकाएक ही पूरा बाजार, पूरा संसार एक ही रंग से रंग जाता है। शायद ये मौसम की बात है या वैसे ही चांद की, बादल की, शायद कोई मुरव्वजा फैशन, किसी एक्ट्रेस का लिबास है जो उनके इंतखाब में दखल रखता है। नहीं, ऐसी तो कोई बात नहीं। बाज औकात वो रंगा रंग कपड़े भी पहनती हैं और क्या कुछ मर्द की आंखों के सामने लहरा देती हैं। उस दिन सबकी साड़ियां हल्के नीले रंग की देखकर मेरी आंखों को यकीन नहीं आ रहा था। समझ का शिम्मा भर भी दिमाग में न घुस सकता था। मैं स्कूल पहुंचा तो एक क्लास खत्म हो चुकी थी और लड़के लड़कियां बाहर आ रहे थे। कुछ आकर कंपाउंड में गुलमहर के नीचे खड़े हो गए। उनमें सेक्सी भी थी, उसके स्कर्ट का भी रंग नीला था। अगर हेमंत मेरा दोस्त वहां न मिल जाता तो मैं पागल हो जाता। हेमंत यूं तो खिजा को कहते हैं, लेकिन वो हकीकत में बसंत था। बहार जो उस पर हमेशा छाई रहती थी। दुनिया भर में कहीं किसी जगह भी एक ही मौसम नहीं रहता और न एक रंग रहता है, लेकिन उसके चेहरे पर हमेशा एक ही सी हंसी रहती थी, जिसके कारण हम उसे कहा करते थे, साले चाहे कितना जोर लगा ले, तू कभी आर्टिस्ट नहीं बन सकता। क्या तुझ पर गरेबान फाड़कर बाहर भाग जाने की नौबत आई है? बेबसी में तशन्नुजी हाथ तूने हवा में फैलाए हैं और अपने बाल नोचे हैं। क्या तेरे बदन पर एकाएकी लाखों टिड्डे रेंगते हैं? रात के वक्त अंधेरे में चिमगादड़ तुझ पर झपटे हैं और अपना मुंह तेरी शहरग से लगाकर तेरा खून चूसा है। क्या तू उस वक्त बच्चों की तरह रोया है जब तेरी तस्वीर इनामी मुकाबले में अव्वल आई? क्या तुझे ऐसा महसूस हुआ है कि माँ बाप होते हुए भी तू यतीम है और दोस्त एक एक करके तुझे अंधे कुएं में धकेल कर चल दिए हैं? क्या तूने जाना है जिस मंसूर को सूली पर चढ़ा दिया गया था वो तू था?
तेरे चेहरे पर सियाहियां छटी हैं और तेरे खदोखाल इतने सख्त, घिनौने और ताकतवर हुए हैं जितने मैक्सिको के म्यूल्स। क्या तुझे हर लंबूतरी चीज एक लिंग और पेट्रियर की गांठ योनि मालूम हुई है जिससे मुतवहिश होकर? आज फिर मैंने उसे बताया, शहर की सब औरतें हल्का नीला लिबास पहने निकल आई हैं। हेमंत ने अपने दांत दिखा दिए और हस्बे मामूल मेरा मजाक उड़ाने लगा। वो मुझे सावन का अंधा समझता था, जिसे हर तरफ हरा ही हरा दिखाई देता है। मैंने सेक्सी की तरफ इशारा किया जिसे हम मॉडल कहा करते थे। वो आज तक किसी की मॉडल न बनी थी, लेकिन उसके बदन के खतूत बिल्कुल वैसी लड़कियों के थे। मैंने कहा, देखो आज ये भी हल्के नीले रंग का स्कर्ट पहने हुए है। हेमंत ने कुछ न कहा। वो मेरा हाथ पकड़कर घसीटता हुआ कंपाउंड से लॉन पर ले आया, जो पाम के पेड़ों से पटा पड़ा था। वहां एक किनारे पर पहुंचकर वो बाड़ के पीछे खड़ा हो गया, जहां से सामने सड़क दिखाई देती थी। एक रास्ता क्राफोर्ड मार्केट की तरफ जाता और दूसरा विक्टोरिया टर्मिनस और हॉर्न बी रोड की तरफ। वो साबित करना चाहता था ये सब मेरा वहम है। वहां पहुंचे तो कोई औरत ही ना थी। अगर औरतें अपने अपने मर्दों को हल्के नीले रंग की साड़ियों में छुपाकर ऊपर अंबरों पर उड़ गई होती तो वहां मर्द नजर ना आते, लेकिन चारों तरफ मर्द ही मर्द थे और वो यूं घूम फिर रहे थे जैसे किसी औरत से सरोकार ही नहीं। कोई लांबा था और कोई नाटा, कोई खूबसूरत और कोई बदसूरत और कोई तोंदीला, और वो सब भाग रहे थे जैसे उन्हें किसी औरत को जवाब नहीं देना है। जब भी उधर से जैसे लोहे की बनी हुई घाटन गुजरी जिसने हरे रंग का काष्टा लगा रखा था, उसकी तरफ इशारा करते हुए हेमंत बोला, पहचान अपनी इस माँ को। मैंने बेकार की उज्रदारी की। मैं इन बेचारी गरीब मजदूर औरतों की बात नहीं करता। किन की करते हो? उनकी जिनके पास कपड़े तो हों। जब भी मेरी बदकिस्मती से एक सेडान सामने पारसी दारू वाले के यहां रुकी, उसमें अधेड़ उम्र की एक औरत बैठी थी। वो उस जमात की नुमाइंदा थी जिसके पास न सिर्फ कपड़े होते हैं बल्कि बेशुमार होते हैं और रंग इतनी अनवा के कि वो बौखला जाती हैं। इसीलिए जब वो अपने वार्डरोब के सामने खड़ी होती हैं तो उन्हें सुंदरियों का वो बेतार बरकी का पैगाम नहीं आता। उनकी हालत उस खरीदार की होती है जिसके सामने कोई दुकानदार अनवाओ अकसाम का ढेर लगा दे और वो उनमें से कुछ भी न चुन सके। वो औरत खूब लिपी पुती हुई थी और उसने एक शोला रंग साड़ी पहन रखी थी। पचास फीट चौड़ी सड़क के उस पार से मुझे उसकी वजह से गर्मी लग रही थी, लेकिन उसे इस बात का एहसास न था कि बाहर आग बरस रही है जिसमें ऐसा शोले का सा रंग न चलेगा। उस औरत का नौकर जो थोड़ी देर पहले परमिट के कागज संभालता हुआ अंदर गया था, एक टोकरी में कुछ विस्की और चंद बियर की बोतलें रखे हुए बाहर चला आया और डिक्की खोलकर उसमें रखने लगा। जब तक मैं हेमंत के सामने खफीफ हो चुका था, अपनी खिफ्फत को छुपाने के लिए मैंने कहा, ये बियर की बोतलें, कम अज कम उसके मर्द को तो गर्मी लगती है।
ऐसे ही मैं हेमंत के सामने कई बार शर्मिंदा हुआ। एक आध बार मुझे उसे शर्मसार करने का मौका मिल गया, जबकि सब औरतें सुरमई साड़ियां पहने सड़क पर चली आई थीं। मुझे हमेशा उनके रंग एक से लगते थे, लेकिन जब हेमंत मेरा कान पकड़कर मुझे बाहर लाता तो मुझे वो अलग अलग दिखाई देने लगते। आखिर मैंने उसे अपने दिल का वाहिमा समझकर इन बातों का ख्याल ही छोड़ दिया। लेकिन वो छूटता कैसे? एक दिन Jogya ने काले ब्लाउज और खाकिस्तरी रंग की साड़ी का बेहद खूबसूरत इम्तिजाज पैदा किया था। उस दिन सब औरतों ने यही कॉम्बिनेशन कर रखा था। फर्क था तो सिर्फ इतना कि उनमें किसी का ब्लाउज खाकिस्तरी था तो साड़ी काले रंग की थी, जिसमें सुनहरे का एक आध तार झिलमिला रहा था। कई मौसम बदले, खिजा गई तो बहार आई, यानी जिस किस्म की खिजा और बहार बंबई में आ सकती है। और फिर उस बहार में काहिश सी पैदा होनी शुरू हुई। एक चुभन, तलखी की एक रमक चली आई, जो मोहब्बत और कामरानी को हद दर्जा गुदास कर देती है और जज्बों की आंखों में आंसू चले आते हैं। फिर कहीं हरा ज्यादा हरा हो गया और उस पर ताजगी और शगुफ्तगी की एक लहर दौड़ गई, जैसे बारिश के दो छींटों के बीच सुबुक सी हवा पानी पर दोशाला बुन देती है। फिर समुंदर में इस कदर जमर्रुद घुला कि नीलम हो गया और उसमें मछलियों की चांदियां चमकने लगीं। आखिर वो चांदियां तड़प तड़प कर अपने आप को माहीगीरों के हवाले करने लगी। फिर आसमान पर सौतो तजल्ली का टकराव हुआ, बादल गरजे, बिजली तड़पी और यकायक छांजो पानी बरसने लगा। इस अरसे में Jogya ने कई नीले पीले, ऊदे काले, सरदई और सुरमई, धानी और चंपई रंग बदले। उसे कितनी जल्दी थी लड़की से औरत बन जाने की और फिर औरत से मां हो जाने की। मुझे यकीन था कि इतनी सेहतमंद लड़की के जब बच्चे पैदा होंगे जुड़वा होंगे, बल्कि तीन चार भी हो सकते हैं। मैं उन्हें कैसे संभालूंगा? और इस ख्याल के आते ही मैं हंसने लगा। उन दिनों Jogya अपनी बीमार मां के पैर पकड़कर उससे लिपस्टिक लगाने की इजाजत भी ले चुकी थी। एक तरफ जिंदगी धीरे धीरे बुझी जा रही थी और दूसरी तरफ लपक लपक कर खिल रही थी। Jogya ने लिपस्टिक इस्तेमाल करने की इजाजत तो ले ली थी, लेकिन इतनी साड़ियों, इतने रंगों के लिए इतने लिपस्टिक कहां से लाती। मैंने एक दिन मैक्स फैक्टर की लिपस्टिक खरीद कर तोहफे में Jogya को दी तो वो कितनी खुश हुई, जैसे मैंने किसी बहुत बड़े राज की कलीद उसके हाथ में दे दी हो। वो भूल ही गई कि वो मेरे साथ गुरगाम के ट्राम के पट्टे पर खड़ी है। वो मुझसे लिपट गई। इसके फौरन ही बाद उसकी आंखें मीलों अंदर धंस गईं और नमी सी बाहर झलकने लगी। मैं समझ गया, Jogya बेहद जज्बाती लड़की है। भला मेरे सामने इतनी ममनून दिखाई देने की क्या जरूरत थी। लेकिन बात दूसरी थी। जिस रंग की मैं लिपस्टिक लाया था उससे मैच करती हुई साड़ी Jogya के पास न थी और न खरीदने के लिए पैसे थे। मेरे पास भी इतने पैसे न थे जिनसे कोई खूबसूरत सी साड़ी खरीद कर उसे दे सकता। मैंने तो लिपस्टिक के पैसे भी मोटे भैया की जेब से चुराए थे और या भाभी के साथ इस इश्क में बटोरे थे जिसका हक सिर्फ देवर ही को पहुंचता है।
बरसात खत्म हुई तो एक तमाशा हुआ। Jogya ने घर में बड़ों के वक्त के पड़े हुए कुछ अकीक बेच डाले और मेरी लिपस्टिक के साथ मैच करती हुई एक साड़ी खरीद ली। इस बात का मुझे कहाँ पता चलता, लेकिन हमारे घर में एक मुखबिर थी, Jogya की सहेली हेमा। Jogya ने नारंगी सुर्ख रंग की साड़ी पहनी और जब हम अग्यारी पार ला कानूनियत के जंगल में मिले तो मैंने Jogya को छेड़ा। जानती हो Jogya, आज तुम क्या लगती हो? क्या लगती हूँ? बैर बहूटी, जो बरसात होते ही निकल आती है। Jogya के दिल में कोई शरारत आई, मेरी तरफ देखते हुए बोली, जानते हो तुम कौन हो? कौन? बैर, और मैं बैर बहूटी। और इसके बाद Jogya इस कदर लाल होकर भाग गई कि उसके चेहरे के रंग और साड़ी के रंग में जरा भी फर्क न रहा। उस दिन सब औरतों ने नारंगी रंग के कपड़े पहन रखे थे। अपनी आंखों से इस जुलूस की ताब न लाकर मैंने फिर हेमंत से कह दिया। आपके हेमंत ने अकेले नहीं, तीन चार लड़कों को साथ लिया और शाहराह आम पर मेरी बेइज्जती की। शायद मुझे इतना बेइज्जती का एहसास ना होता अगर सैक्षी वहां ना आ जाती, जो सफेद नायलॉन की साड़ी पहने हुए थी और उसमें तकरीबन नंगी नजर आ रही थी। वो रोज बरोज सचमुच का मॉडल होती जा रही थी। Jogya को बैर बहूटी बनने की कितनी ख्वाहिश थी, इसका मुझे रूह की गहराइयों तक से अंदाजा था, लेकिन मैं कुछ ना कर सकता था सिवाय इसके कि मैं स्कूल के पास से होकर निकल जाऊं और कोई अच्छी सी नौकरी कर लूं और या तस्वीरें बनाकर मालाबार हिल और वॉल्डन रोड के झूठे दकीका शनासों को औने पौने में बेच दूं। लेकिन उन सब बातों के लिए वक्त चाहिए था, जो मेरे पास तो बहुत था, थोड़ा बहुत Jogya के पास भी था, लेकिन उसकी मां के पास ना था। मेहनत और मशक्कत की वजह से जिसे कोई कर्म रोग लग गया था। मैं इस इंतजार में था कि एक दिन भाभी और मोटे भैया से कह दूं, लेकिन मुझे इसकी जरूरत ही ना पड़ी। हेमा बापू घर में Jogya के प्यार दुलार लेती हुई एकाएकी अपने घर में आ धमकी और धड़ से कह डाला, काका क्यों नहीं तुम Jogya से ब्याह कर लेते? जब ही मैंने कहा, धत, ये धत अगर मैं ही कहता तो कोई बात न थी। कुछ दिनों बाद हेमा की इस टाए टाए पर भैया और भाभी ने उसे डांटना शुरू कर दिया और एक दिन तो भाभी ने उस मासूम को ऐसा तमाचा मारा कि वो उलट कर दहलीज पर जा गिरी। उस दिन मेरा माथा ठनका। मुझे यूं लगा जैसे इस बारे में दोनों घरों के बीच में कोई बात हुई है। मेरा अंदाजा ठीक था। Jogya और बिजूर की माओं और पंजाबन ने मिलकर भाभी के साथ बात चलाई और मुंह की खाई। बापू घर की औरतें यूं ठीक थीं, उनसे बातें कर लेना, उनके साथ चीजों का तबादला भी दुरुस्त था। एक आध को इशारे से राम करना और चोरी छुपे उनसे हम बिस्तरी कर लेना भी ठीक था, लेकिन उनके साथ रिश्ते नाते की बात चलाना किसी तरह भी दुरुस्त नहीं था। फिर और भी बहुत सी बातें निकल आईं जो हमारे गुजराती घरों का वबाल, उनका जहर, मिट्टी का तेल और कुआं होती हैं। Jogya की मां लड़की को कुछ दे दिला ना सकती थी, इसीलिए हमारे घरों में जब कोई लड़की जवान होती है तो कुछ लोग उसकी तरफ देखकर कहते हैं, तैयार हो गई मरने को। खबर देने दिलाने की बात पर मैं तनकर खड़ा हो गया, लेकिन इसके बाद भाभी और ज्ञान भवन की औरतों ने दूसरी बातें शुरू कर दी। Jogya का बाप कौन था? कोई कहता वो मुसलमान था और कोई बुढ़िया गवाही देती वो एक पुर्तगाली था।
जो बड़ौदे में बड़े अरसे तक रहा था। जो भी हो, वो सब बातें थीं। एक बात जो तहकीक के साथ मुझे मालूम हुई, वो ये थी कि Jogya की माँ नादौर के ब्राह्मण दीवान की दूसरी बीवी थी, जिसे कानून ने नहीं माना। Jogya उस दीवान की लड़की थी, मगर लोग Jogya की माँ एक ब्याहता औरत को दीवान साहब की रखेल कहते थे। ये इस किस्म के लोग थे जिन्होंने Jogya की माँ के कुछ भी पल्ले पड़ने ना दिया और वो बंबई चली आई। कुछ भी था, इसमें Jogya का क्या कसूर था? वो तो अपने बाप की मौत के तीन महीने बाद पैदा हुई थी और बाप की शफकत का मुंह तक ना देखा। मैं इन सब चीजों के खिलाफ जिहाद करने और Jogya के साथ फुटपाथ पर रहने को तैयार था, लेकिन बाकी सबने मिलकर Jogya की माँ को इतना सदमा पहुंचाया कि वो मरने के करीब हो गई। अब वो चाहती थी जल्दी से जल्दी Jogya का हाथ किसी वाजबी गुजारे वाले मर्द के हाथ में दे दे। मेरे घर वालों की बातों के कारण वो मेरी सूरत से भी बेजार हो गई थी। उसने अपनी बेटी से साफ कह दिया था, अगर उसने मुझसे शादी की बात भी की तो वो कपड़ों पर तेल छिड़क कर जल मरेगी। Jogya अब कॉलेज न जाती थी और बापू घर के Jogya वाले फ्लैट के किवाड़ अक्सर बंद रहते और हम ताजा हवा के एक झोंके के लिए तरस गए थे। एक शाम मुझ पर बहुत कड़ी आई। सरे शाम ही चिमगादड़ के बड़े बड़े पर मुझ गरीब पर सिमटने लगे। कुछ देर के बाद यूं लगा जैसे कोई मेरी शहरग पर अपना मुंह रखे तेजी से मेरी सांस चूस रहा है। जितना मैं उसे हटाने की कोशिश करता हूं उतना ही उसके दांत मेरे गले में गड़े जा रहे हैं। ऐसी शामों का रंग सियाह भी नहीं होता और सफेद भी नहीं होता, उनका सिर्फ एक ही रंग होता है, हब्स और जाकाही का रंग। और जिन लोगों पर ऐसी शामें आती हैं वही जानते हैं कि ऐसे में सिर्फ माँ की छातियां और महबूबा की छातियां ही उनको बचा सकती हैं। मेरी माँ मर चुकी थी और Jogya मेरी ना हो सकती थी। ओफो, इतनी घुटन, इतनी उदासी। उदासी का भी एक रंग होता है, मैला मैला, छिदरा छिदरा, जैसे मुंह में रेत के बेशुमार जर्रे, और फिर उसमें एक अफूनत होती है जिससे मतली भी होती है और नहीं भी होती। आखिर आदमी वहां पहुंच जाता है जहां से एहसास की हदें खत्म हो जाती हैं और रंगों की पहचान जाती रहती है। सुबह उठा तो मेरा उस घर, उस शहर, उस दुनिया से भाग जाने को जी चाहता था। अगर Jogya की मां न होती और वो मेरे साथ चलने को तैयार हो जाती तो मैं उसे लेकर कहीं भी निकल जाता। जब ही मुझे बैरागी याद आने लगे, बुद्ध भिक्षु याद आने लगे जो इस दुनिया को छोड़ देते हैं और कहीं से भी भिक्षा लेकर अपने पेट में डाल लेते हैं और फिर बैठकर ओम मने पद्मे का विरद करने लगते हैं। मैं वाकई इस दुनिया को छोड़ देना चाहता था, लेकिन सामने बापू घर में Jogya के फ्लैट का दरवाजा खुला और Jogya मुझे सामने नजर आई। ऐसा मालूम होता था जैसे वो रातों नहीं सोई। उसके बाल बेहद रूखे थे और यूं ही इधर उधर चेहरे और गले में पड़े थे। उसने कंघी उठाई और बालों में खबो दी। कुछ देर बाद वो अलमारी के पास जा पहुंची। मैं स्कूल की तरफ जा रहा था। रास्ते में सब औरतों ने Jogya के कपड़े पहन रखे थे। उन्हें किसने बताया था? वो उदास थीं, जैसे जिंदगी की माहियत जान लेने पर उन्हें भी कोई बैराग हो गया हो। उनके हाथों में खड़ताल थी और मुंह में भजन थे।
जो ना किसी को सुनाई दे रहे थे, न दिखाई दे रहे थे। वो भिक्षु बनी एक दरवाजे से दूसरे दरवाजे पर जा रही थी और उन्हें खटखटा रही थी। लेकिन इस भरे शहर बंबई में कोई उन्हें भिक्षा देने के लिए बाहर ना आ रहा था। स्कूल पहुँचा तो हेमंत बदस्तूर हंस रहा था। आज उसने पहल की। बोला, शहर की औरतों ने आज क्या रंग पहन रखा है? मैं उस बेहिस आदमी को जवाब न देना चाहता था, लेकिन अपने आप ही मेरे मुँह से निकल गया। आज सब जोगने बन गई हैं, सबने बैराग ले लिया है और Jogya पहन लिया है। उस दिन मैं उसे और सैक्षी को गुलमहर के नीचे से पाम के पेड़ों में से घसीटता हुआ बाड़ के पास ले गया। सामने सड़क चल रही थी और उस पर इंसान के पुतले साकित थे। उन सबने बैराग पा लिया था और Jogya कफनियाँ पहने बिला इरादा बेमकसद फटी फटी आँखों से घूर रहे थे, जैसे इस दुनिया में कोई मर्द नहीं, कोई औरत नहीं जिसे उनको जवाब देना है। मैंने एक औरत की तरफ इशारा किया। वो Jogya कपड़े पहने हाथ में कमंडल लिए जा रही थी। हेमंत खिलखिला के हंसा। साथ सैक्षी भी हंसी जिसने जीन्स पहन रखी थी और उसके कूल्हे उसकी राने तक दिखाई दे रही थी। वो पूरे तौर पर मॉडल बन चुकी थी। जब हेमंत की हँसी थमी तो उसने कहा, तू बिल्कुल पागल हो गया है जुगल, कहाँ है Jogya कपड़े? उस औरत ने एक ऊदी साड़ी पहन रखी है और वो कमंडल जो तुझे दिखाई देता है एक खूबसूरत पर्स है। सैक्षी ने भी हेमंत की तायीद की। मैं हवास बाख्ता सड़क पर खड़ा सामने देखता रहा। जब ही एक बस रुकी और उसमें से एक लड़की उतरी। ये कैसे हो सकता है, मैंने अपने आप से कहा। वो जोगन है, Jogya कपड़े पहने हुए। मैं क्या अंधा हूँ? लेकिन अपनी आँखों पर यकीन करने के लिए मैं कुछ देर वहाँ खड़ा रहा। कुछ देर के बाद मुझे यकीन हो गया और पीछे देखते हुए मैंने आवाज दी, हेमंत। लेकिन हेमंत और सैक्षी एक दूसरे की बाह में बाह डाले अंदर जा चुके थे। उनके कहकहे सुनाई दे रहे थे। वो मुझे ऐसे ही बेयारो मददगार उस सहरा के किनारे छोड़ गए थे जैसे लोग किसी पागल आदमी को छोड़ जाते हैं। ये भी उनकी इनायत थी कि उन्होंने मुझे पत्थर नहीं मारे थे और ना ही मुझे औलिया कहा था। और वो लड़की इस तरफ आ रही थी। अब तो मुझे पूरे संसार पर फैले हुए इस रंग के बारे में किसी किस्म का शक न था। इससे पहले कि मैं यकीन और ईमान की बुलंद आवाज के साथ हेमंत और सैक्षी को पुकारता, वो लड़की मेरे करीब आ चुकी थी। मैंने एक आवाज सुनी, बैर, और मैंने चौंक कर देखा। किसी दूसरे रंग का सवाल ही पैदा न होता था क्योंकि वो खुद Jogya थी, जिसे मैंने उस सुबह अपने ज्ञान भवन से बापू घर के खुले दरवाजे में से सब साड़ियों में से Jogya रंग की साड़ी का इंतखाब करते देखा था। एक अजीब बेइख्तियारी के आलम में मैंने एक कदम बढ़ाया और अजीब तर बेबसी के आलम में रुक गया। Jogya बोली, मैं कल बड़ौदे जा रही हूँ। क्यों Jogya, बड़ौदे में क्या है? मेरी ननिहाल, वहाँ मेरा ब्याह हो रहा है परसों। ओह, मैं तुमसे मिलने आई थी, तो मिलो। मैं जाने क्या कह रहा था।
उस वक्त आर्ट्स स्कूल के कुछ लड़के, लड़कियाँ, प्रिंसिपल साबरी और दूसरे लोग आ जा रहे थे, जबकि Jogya ने उचक कर इतने ज़ोर से मेरा मुँह चूम लिया कि मैं बौखला और लड़खड़ा कर रह गया। वो अठारह उन्नीस बरस की लड़की के बजाय पैंतीस चालीस बरस की एक भरपूर औरत बन गई थी। उसका बोसा कितना मुर्तइश था, कितनी मुकद्दस वहशत, शहवत थी उसमें। अगर कुछ लोग देख भी रहे थे तो हमें वो दिखाई ना दिए। वो देख भी रहे थे तो क्या कर सकते थे? जाते हुए Jogya ने कहा, मेरे जाने के बाद तुम रोए तो मैं तुम्हें मारूँगी। हाँ। और साथ ही उसने मुझे मुक्का दिखाया। और उसके बाद Jogya चली गई। सवेरे ज्ञान भवन और बापू घर के सामने एक विक्टोरिया खड़ी थी, जिस पर बाजार का बोझ उठाने वाले कुछ सूटकेस और कुछ ट्रंक रख रहे थे और कुछ यूँ ही इधर उधर का सामान। उन लोगों को रुखसत करने के लिए बापू घर के सब लोग नीचे चले आए थे, लेकिन सामने ज्ञान भवन से मेरे सिवा कोई ना आया था। मोटे भैया और भाभी तो क्या आते, मासूम हेमा को भी उन्होंने गुस्ल खाने में बंद कर दिया था, जहाँ से उसके रोने की आवाज गली में आ रही थी। पहले बिजूर की माँ और पंजाबन के सहारे Jogya की माँ उतरी और गिरती पड़ती विक्टोरिया में बैठ गई। थोड़ा सांस दुरुस्त किया और फिर सबकी तरफ हाथ जोड़ते हुए बोली, अच्छा बहनों, हम चलते भले, तुम बसते भले। और फिर आई Jogya। Jogya ने हल्के गुलाबी रंग की एक खूबसूरत साड़ी पहन रखी थी और गुलाबी का फूल मेहनत और खूबसूरती से बनाए हुए जोड़े में टांक रखा था। अभी वो विक्टोरिया में बैठी भी न थी कि अग्यारी का पारसी पुरोहित इधर आ निकला। मैंने आदतन कहा, साहब जी, साहब जी। पारसी पुरोहित ने कहा और फिर मुझे और Jogya को तकरीबन एक साथ खड़े देखकर मुस्कुराया। आशीर्वाद में हाथ उठाया और मुँह में जंद अवेस्ता का जाप करता हुआ चला गया। Jogya गाड़ी में बैठी तो उसके होठों पर मुस्कुराहट थी, जब मैं भी मुस्कुरा दिया।